Good evening students, EAD online classes के ऑनलाइन पोर्टल पे आप सभी लोगों का स्वागत है। जैसे कि आप सभी लोगों को पता है कि डेली शाम को आठ बजे आप लोगों की क्लास होती है, जिसमें हम लोग PPSC-JUNIOR ENGINEER को टारगेट कर रहे हैं। और सब्जेक्ट नेम की बात करें तो हम लोग यहाँ पे मिक्स प्रैक्टिस क्वेश्चंस को कर रहे हैं। तो एक बार सभी स्टूडेंट्स क्लास को शेयर कर दें, देन उसके बाद हम लोग स्टार्ट करते हैं आज का अपना सेशन। तो देखो आप लोगों की क्लास चार मिनट पहले स्टार्ट हो चुकी है, तो एक बार सभी स्टूडेंट्स क्लास को शेयर करते हुए चलें, देन उसके बाद हम लोग स्टार्ट करते हैं आज का अपना सेशन। तो देखो आप सभी लोगों को पता है कि डेली आप लोगों की क्लास होती है जिसकी टाइमिंग आप लोगों की आठ बजे रहती है। अगर हम ओवरऑल CIVIL ENGINEERING की क्लासेस की बात करते हैं तो CIVIL ENGINEERING की आप लोगों की पांच क्लासेस रन कर रही है। देखो तीन क्लासेस आप लोगों की सर के साथ होती है और दो क्लासेस आप लोगों की मेरे साथ होती है। और दो क्लासेस में एक मॉर्निंग में होती है आप लोगों की सात बजे और एक होती है शाम को आठ बजे आप लोगों की क्लास होती है, राइट। इसी तरीके से अगर हम सर के साथ बात करें तो सुबह मॉर्निंग में आठ बजे क्लास होती है आप लोगों की, फिर चार बजे क्लास होती है, फिर पाँच बजे क्लास होती है। तो ओवरऑल अगर हम लोग देखें तो CIVIL ENGINEERING की पांच क्लासेस रन कर रही हैं आप लोगों के यूट्यूब में। तो आप लोग देखो बहुत अच्छे से पढ़ सकते हो, बहुत अच्छे से आप लोग रिवाइज कर सकते हैं। अब देखो अगर आप लोगों को, क्योंकि आप लोगों को पता है कि यूट्यूब के स्टूडेंट्स को बेसिकली क्वेश्चंस ही पढ़ने हैं, ठीक है, तो आप लोग कंटेंट को पढ़ना ही नहीं चाहते, जबकि आप लोगों की एक थ्योरी की क्लास भी होती है जो कि आपकी आरसीसी की रहती है। बेसिकली उसका टाइम आप लोगों का चार बजे का रहता है और आप लोग आरसीसी की थ्योरी क्लास लेते ही नहीं है। तो यहाँ से देखो आप लोग यूट्यूब में नहीं पढ़ना चाहते हो तो आप लोगों के लिए कोर्सेज डिजाइन किए गए हैं जिसमें आप लोग कोर्सेज में एनरोल हो सकते हैं और अपनी तैयारी को एक बहुत ही अच्छे इफेक्टिव वे में आप लोग कर सकते हैं। अब देखो तीन कोर्सेज इस वक्त ऐसे आप लोगों के लिए चल रहे हैं। बेसिकली अगर CIVIL ENGINEERING में हम लोग देखें तो तीन कोर्सेज आप लोगों के अभी करंट में प्रेजेंट टाइम में आप लोगों के रनिंग में है, जिसमें सबसे फर्स्ट आप लोगों को ssc-je का कोर्स देखने को मिलता है। ssc-je का कोर्स आप लोगों का ऑफर में है, ओनली एट फिफ्टी में आप लोगों को फुल कोर्स अवेलेबल है। साथ ही साथ दो लाइव रिवीजन सेशन आप लोगों को डेली देखने को मिलते हैं ssc-je के कोर्स में। सेकेंड कोर्स है आप लोगों का PPSC-JE क्रैश कोर्स। ध्यान रखें PPSC-JE क्रैश कोर्स में आप लोगों की तीन क्लासेस रन कर रही हैं। ध्यान रखें आप लोगों ने पंजाब के स्टूडेंट्स को वो क्रैश कोर्स को जरूर शेयर करना है, वो भी अभी इस वक्त आप लोगों का ऑफर में है। थर्ड आप लोगों का देखो इंजीनियरिंग सर्विसेज एग्जामिनेशन के लास्ट पंद्रह साल के प्रीवियस पेपर्स का सोल्यूशन। आप सभी को पता है कि आप लोगों को चाहे जेई के एग्जाम्स में बैठो चाहे एई के एग्जाम्स में बैठो, सभी एग्जाम्स में आप लोगों को इंजीनियरिंग सर्विसेज एग्जामिनेशन का ही प्रीवियस ईयर देखने को मिलता है। तो अगर आप लोग इंटरेस्टेड हैं, तीन कोर्सेज CIVIL ENGINEERING के अभी रन कर रहे हैं, अगर आप लोग किसी भी एक सिंगल उसमें अगर आप लोग इंटरेस्टेड हैं सिंगल कोर्स में, तो आप लोग कोर्स को ज़रूर ज्वाइन कर सकते हैं।
कोर्स को ज्वाइन करने के लिए आप लोगों को देखो EAD online classes app का लिंक आप लोगों को पिंड कर रखा है। आप लोग पिंड से आप लोग क्या कर सकते हैं, प्ले स्टोर से EAD online classes app को आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे ही आप लोग ऐप को डाउनलोड करेंगे, स्टोर सेक्शन में जाएंगे तो आप लोगों को सारे कोर्सेज विजिबल हो जाएंगे। ठीक है, दिख ही नहीं रहे हो, देखो दिख तो रही हूँ मैं आप लोगों को। चलो भाई पढ़ाई कर लो, आप लोग क्वेश्चंस को देख लो। ठीक है, क्वेश्चंस को देखना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि पेपर में मेरी शक्ल तो पूछी नहीं जाएगी आप लोगों से, आप लोगों से क्वेश्चंस ही पूछे जाएंगे, तो क्वेश्चंस के आंसर्स करो अच्छे से आप लोग। चलिए भाई, तो सभी स्टूडेंट्स एक बार क्लास को शेयर कर दें, आठ बज चुके हैं, then इसके बाद स्टार्ट करते हैं। लहरों से डरकर नौका पार नहीं होती, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। वाह वाह भाई वाह, भाई CIVIL ENGINEERING के स्टूडेंट्स पूरी तरीके से मोटिवेटेड हैं और अच्छे से अपनी पढ़ाई कर रहे हैं। भाई क्लास को आप लोगों ने शेयर भी करना है, एक बार फ्रेंड सर्कल पे हमने शेयर कर दो, then उसके बाद हम लोग स्टार्ट करते हैं आज का अपना सेशन। चलिए भाई, तो सभी लोगों को गुड इवनिंग। कैसे हैं आप सभी लोग? मुझे उम्मीद है सभी लोग अच्छे होंगे और अच्छे से अपनी पढ़ाई कर रहे होंगे। स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को, चलिए फटाफट से स्टार्ट करते हैं। भाई सबसे पहले इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन, भाई PPSC-JUNIOR ENGINEER को टारगेट कर रहे हैं तो इसके लिए एक बहुत अच्छे कंटेंट को प्रिपेयर करना बहुत ज़्यादा जरूरी है। तो इसके लिए लाइव क्रैश कोर्स है आप लोगों के लिए CIVIL ENGINEERING स्टूडेंट्स के लिए, जिसकी क्लासेस पाँच मई से स्टार्ट हो चुकी है। इंजीनियरिंग ड्राइंग को हम लोगों ने यहाँ पे कंप्लीट करा है एंड नेक्स्ट हम लोग कर रहे हैं अप्लाइड मैकेनिक्स। भाई बहुत ही अच्छे तरीके से कर रहे हैं, एक बार डेमो लेक्चर्स को जरूर देख लो। कोर्स को ज्वाइन करने से पहले डेमो लेक्चर्स को जरूर देख लें आप लोग। अगर डेमो लेक्चर से समझ में आता है तो ही कोर्स के साथ जाओ, तो ही कोर्स के साथ जाओ। इसी के साथ अगर नेक्स्ट बात करें तो कंटेंट को अगर अच्छे से प्रिपेयर कर लिया, उसके बाद बहुत ज़रूरी रहता है कि आप लोग प्रैक्टिस पेपर्स को आप लोगों ने अच्छे से लगाना है। तो देखो टोटल दस प्रैक्टिस सेट आप लोगों को यहाँ पे अवेलेबल हैं, तो आप लोग टेस्ट सीरीज को भी ज्वाइन कर सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं क्लास को। सभी लोगों को गुड इवनिंग भाई, कैसे हैं आप सभी लोग? चलिए फर्स्ट क्वेश्चन आप लोगों की स्क्रीन पे, चालीस के चालीस क्वेश्चन आज बहुत ही शानदार है, तो सोच समझ के आराम से आंसर्स करो, एक सिंगल क्वेश्चन गलत नहीं होना चाहिए। चलिए भाई, तो सभी स्टूडेंट्स आंसर्स करें, सभी लोग वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। भाई आप लोगों ने अपनी प्रेजेंस को जरूर मार्क करना है और आंसर्स करके बताना है। देखो क्वेश्चन ने आपसे पूछा है group index method of design of flexible pavement is. अगर आप लोग फ्लेक्सिबल पेवमेंट में जीआई मेथड को यूज करते हैं, हमने बोला कि फ्लेक्सिबल पेवमेंट में आप लोग जीआई मेथड को यूज करते हैं, तो जनरली ये जीआई मेथड किस तरीके की मेथड है? आप लोगों के अकॉर्डिंग इस क्वेश्चन का आंसर्स क्या होना चाहिए? फटाफट से आंसर्स करें भाई सभी लोग। आंसर्स क्या जाएगा इस क्वेश्चन का?
आंसर्स कह रहे हैं बी ऑप्शन। देखो भाई आप लोग याद भी करते हुए चले, अगर जीआई का फॉर्मूला आप लोगों से पूछा जाए और क्वेश्चन इस पे बेस्ड मिल जाए तो point two A plus zero point double zero five A C plus क्या हो जाएगा, zero point zero one B into D हो जाएगा। ए की बात करते हैं तो percentage of 75 micron I S sieve से आप लोगों के जितने पास हो रहे हैं माइनस थर्टी फाइव हो जाएगा। बी की बात करें तो percentage of 75 micron I S sieve से जितने आप लोगों के रिटेन्ड हो रहे हैं माइनस फिफ्टीन हो जाएगा। सी की value liquid limit minus forty और डी की वैल्यू आईपी माइनस टेन। समझ में बात आई। अब बात आती है एक अच्छी सॉइल के लिए। अगर हम लोग गुड सॉइल की बात करते हैं, एक अच्छी सॉइल के लिए जीआई की वैल्यू आप लोगों की वेरी करती है जीरो से वन। ध्यान रखेंगे एक गुड सॉइल के लिए, एक अच्छी सॉइल के लिए जीआई की वैल्यू करती है आपकी zero to one. Fair soil के लिए अगर आप लोगों से बोला जाए तो फेयर सॉइल के लिए आपको देखने को मिलता है टू टू फोर। तो गुड के लिए जीरो टू वन, फेयर के लिए टू टू फोर आपको देखने को मिलता है। और अगर आप लोगों से पुअर सॉइल के लिए बोला जाए तो पुअर सॉइल के लिए फाइव टू नाइन देखने को मिलता है। वेरी पुअर के लिए अगर बात करें तो टेन टू ट्वेंटी देखने को मिलता है। ये पूरी की पूरी वैल्यू आप लोगों ने याद रखनी है। गुड के लिए जीरो टू वन, फेयर के लिए टू टू फोर, पुअर के लिए five to nine and very poor के लिए टेन टू ट्वेंटी। तो यहाँ से आप लोगों का फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर क्या जा रहा है? यस, ये एक एम्पिरिकल मेथड है जो कि आप लोगों की सबग्रेड सॉइल की फिजिकल प्रॉपर्टीज पे डिपेंड करती है। Right answer option number B के साथ। ध्यान रखेंगे लिक्विड लिमिट है आप लोगों का, प्लास्टिसिटी इंडेक्स इसमें आ रहा है, ये सारी क्या है, सॉइल की आपकी प्रॉपर्टीज है। Right answer option number B. Next question, इस क्वेश्चन को आंसर करें भाई। अगर ट्रैफिक सिग्नल सिस्टम की बात करते हैं तो सबसे एफिशिएंट ट्रैफिक सिग्नल सिस्टम कौन सा होता है? आप लोगों के अकॉर्डिंग इस क्वेश्चन का आंसर क्या जाना चाहिए? तो अजय कुमार जी, रिया कुमारी जी, भारती जी, राहुल सिंह जी, इंजीनियर सैमी जी, ऐश्वर्या जी, सभी लोग बहुत अच्छे आंसर्स के साथ। भाई सभी स्टूडेंट्स वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें और आंसर्स तो करके बताना ही है। आप लोगों के अकॉर्डिंग इस क्वेश्चन का आंसर्स क्या जाएगा? एक ट्रैफिक सिग्नल सिस्टम की बात करते हैं तो सबसे एफिशिएंट ट्रैफिक सिग्नल सिस्टम कौन सा देखने को मिलता है? सेकंड क्वेश्चन को आंसर्स करें भाई। तो जगदीश जी, भारती जी, पंकज जी, मोनी तिवारी जी, सभी लोग बहुत अच्छे आंसर्स के साथ। काफी स्टूडेंट्स आज नए नजर आ रहे हैं भाई। जितने भी नए स्टूडेंट्स हैं, डिस्क्रिप्शन में आप लोगों को टेलीग्राम ग्रुप का लिंक देखने को मिल रहा है, वहां से टेलीग्राम ग्रुप को जरूर ज्वाइन कर लें। अब ये बताओ कि ट्रैफिक सिग्नल सिस्टम में सबसे एफिशिएंट ट्रैफिक सिग्नल सिस्टम कौन सा नजर आता है? बहुत अच्छे, क्या आंसर्स करोगे आप लोग इस क्वेश्चन का? फ्लेक्सिबल प्रोग्रेसिव सिस्टम आप लोगों का most efficient traffic signal system होता है। Right answer option number C के साथ। बहुत बढ़िया। तो देखो flexible progressive traffic signal system की बात करते हैं, usually makes it possible to time signals, जिसमें आप लोगों का ट्रैफिक मूव करता है ईस्ट से वेस्ट और नॉर्थ से साउथ, ठीक है। तो सबसे बेस्ट आपको प्रोग्रेसिव सिस्टम देखने को मिलता है, सबसे बेस्ट सिग्नल सिस्टम देखने को मिलता है flexible progressive traffic signal system. Next question पे चलते हैं, इस क्वेश्चन को आंसर्स करके बताएं भाई सभी लोग।
थर्ड क्वेश्चन को आंसर्स करें। What is the first stage in traffic engineering studies? हम लोग क्या कर रहे हैं, ट्रैफिक इंजीनियरिंग को स्टडी कर रहे हैं। क्या कर रहे हैं, ट्रैफिक इंजीनियरिंग को स्टडी कर रहे हैं। तो सबसे पहले आप लोग क्या करोगे बताओ, स्पीड एंड डिले स्टडीज करने लग जाओगे, ओरिजिन एंड डेस्टिनेशन स्टडीज करने लग जाओगे, या ट्रैफिक वॉल्यूम को देखोगे कि भाई कितना वॉल्यूम यहाँ से पास कर रहा है, या स्पॉट स्पीड स्टडीज करने लग जाओगे। इस क्वेश्चन को आंसर्स करें भाई। तो मोहित बाजपेयी जी, शानदार जी, विजय लक्ष्मी जी, अजय कुमार जी, सभी लोग बहुत अच्छे आंसर्स के साथ। भाई काफी स्टूडेंट्स आज क्लास में नए नजर आ रहे हैं। भाई जितने भी स्टूडेंट्स नए हैं, डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम ग्रुप का लिंक है ईएडी सिविल ऑफिशियली, तो आप लोग टेलीग्राम ग्रुप को जरूर ज्वाइन करें। इस क्वेश्चन को आंसर करो भाई। अगर ट्रैफिक इंजीनियरिंग की फर्स्ट स्टेज आप लोगों से पूछी जाए तो बताओ क्या करोगे आप लोग? आप ट्रैफिक इंजीनियर हो, आप ट्रैफिक इंजीनियर हो तो आप लोग क्या करोगे? इस क्वेश्चन को आंसर करें भाई सभी लोग। सभी स्टूडेंट्स आंसर्स करें, सभी लोग अपनी प्रेजेंस को जरूर मार्क करें, वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। क्या आंसर्स होना चाहिए इस क्वेश्चन का? सी ऑप्शन को मार्क कर रहे भाई, बहुत बढ़िया। ओरिजिन एंड डेस्टिनेशन स्टडी से भी पहले आप लोग क्या करते हैं, ट्रैफिक वॉल्यूम की स्टडीज करते हैं कि कितना वॉल्यूम आप लोगों का यहाँ से पास कर रहा है। उसी अकॉर्डिंग फिर हम लोग क्या करते हैं, आप लोग ट्रैफिक इंजीनियरिंग में सिग्नल्स, सिस्टम, इन सबको आप लोग डिजाइन करते हैं। आगे चलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। ये देखो भाई बहुत ही अच्छा क्वेश्चन आप लोगों के सामने। A gradient along which the vehicle does not, vehicle does not require any tractive efforts known to maintain a specified speed is as. आप लोगों से बोला गया है वो ग्रेडियंट जिसमें व्हीकल को क्या नहीं चाहिए, किसी भी तरीके का ट्रैक्टिव एफर्ट नहीं चाहिए, इस ग्रेडियंट को क्या कहते हैं? आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर्स होना चाहिए? ऑप्शंस आप लोगों के सामने है। आप सभी को पता है कि रूलिंग डिजाइन ग्रेडियंट को हम लोग क्या कहते हैं, रूलिंग ग्रेडियंट को हम लोग क्या कहते हैं, डिजाइन ग्रेडियंट कहते हैं। और मिनिमम ग्रेडियंट को हम लोग क्यों प्रोवाइड करते हैं, जिससे कि ड्रेनेज आप लोगों का बहुत अच्छे से आप लोगों को अपनी रोड में देखने को मिले। तो यहाँ पे आंसर्स क्या होना चाहिए भाई, सभी लोग आंसर्स करें। तो अजय कुमार जी, शानदार जी, कुंदन प्रकाश जी, शिवेंदु गोस्वामी जी, अखिलेश जी, मोनी तिवारी जी, सभी लोग भाई शानदार आंसर्स के साथ, बहुत अच्छे। सभी स्टूडेंट्स अपनी प्रेजेंस को जरूर मार्क करें, वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। क्या बात है भाई, इसमें तो भाई आप लोगों का आंसर एक लेवल ऊपर जाता हुआ, वेरी गुड। इसे हम लोग फ्लोटिंग ग्रेडियंट कहते हैं। क्या बात है, ऑप्शन नंबर सी आप लोगों का करेक्ट आंसर। आज फिर से मैं कहूंगी कि सारे के सारे क्वेश्चंस आप लोगों के बहुत अच्छे हैं, चालीस के चालीस। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, इस क्वेश्चन को आंसर्स मार्क करो। फिफ्थ क्वेश्चन को क्या आंसर्स करेंगे भाई सभी लोग?
तो अमित सिंह तोमर जी, मोनी तिवारी जी, इंजीनियर सैमी जी, शानदार जी, सभी लोग बहुत अच्छे आंसर्स के साथ। सभी स्टूडेंट्स अपनी प्रेजेंस को जरूर मार्क करें, वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। अब बताओ, एग्रीगेट आप लोगों से बोला गया है, आप लोगों से क्वेश्चन ने पूछा है कि वाटर एब्जॉर्प्शन की मैक्सिमम लिमिट क्या देखने को मिलती है अगर हम लोग रोड कंस्ट्रक्शन में एग्रीगेट को यूज कर रहे हैं। एग्रीगेट को हम लोग रोड कंस्ट्रक्शन में यूज कर रहे हैं तो वाटर एब्जॉर्प्शन की मैक्सिमम लिमिट आपसे क्वेश्चन ने पूछा है। बताओ भाई क्या देखने को मिलती है? Point four, point six, point eight या एक परसेंट को आंसर्स मार्क करोगे इस क्वेश्चन में? सभी लोग आंसर्स करो। देखो सौ बातों की एक बात है कि अगर वाटर एब्जॉर्प्शन ज्यादा देखने को मिलेगा तो इस तरीके के एग्रीगेट की स्ट्रेंथ अच्छी नहीं देखने को मिलेगी। तो हम लोगों ने एक मैक्सिमम लिमिट रखी है भाई, अगर इससे ज्यादा एग्जीट कर जाती है वाटर एब्जॉर्प्शन की लिमिट तो फिर हम लोग क्या नहीं प्रेफर करेंगे, ऐसे एग्रीगेट्स को प्रेफर नहीं करेंगे, क्योंकि हमारे लिए मेन क्या है, स्ट्रेंथ का क्राइटेरिया है। इस क्वेश्चन का आंसर क्या होना चाहिए भाई? बहुत अच्छे, वेरी गुड, पॉइंट सिक्स परसेंट आप लोगों का आंसर जाएगा। क्या बात है भाई, आज तो पांच के पांच क्वेश्चन आप लोगों ने करेक्ट आंसर्स करें। नेक्स्ट क्वेश्चन को आंसर्स करो। While calculating the overtaking sight distance, the height of the object above the road surface is assumed as. आप लोगों से बोला गया है कि ऑब्जेक्ट की हाइट क्या देखने को मिलती है अगर हम लोग ओवरटेकिंग साइट डिस्टेंस को कैलकुलेट कर रहे हैं। आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर होना चाहिए इस क्वेश्चन का, मार्क करें भाई सभी लोग। तो अनंत आर्यन जी, अजय कुमार जी, मोहित बाजपेयी जी, इंजीनियर सैमी जी, शिव कुमार जी, नम्रता शर्मा जी, गोकुल पांडे जी, सभी लोग भाई बहुत शानदार आंसर्स के साथ, very good, well done, keep it up. इस क्वेश्चन को आंसर्स करो। ऑब्जेक्ट की height above the road surface आपको क्या देखने को मिलती है अगर हम लोग ओवरटेकिंग साइट डिस्टेंस को यहाँ पे फाइंड आउट कर रहे हैं। क्वेश्चन को आंसर्स करें भाई फटाफट से, आंसर्स क्या होना चाहिए, सभी लोग आंसर्स करके बताएं आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर जाना चाहिए इस क्वेश्चन का। यस, 120 सेंटीमीटर देखने को मिलेगा, ऑप्शन नंबर डी आप लोगों का correct answer. Height of the eye above the road surface होना चाहिए, बेसिकली ऑब्जेक्ट यहाँ पे नहीं होना चाहिए। Height of the eye above the road surface, इसे हम लोग 120 सेंटीमीटर कहेंगे। ऑब्जेक्ट की बात करें तो 0.15 मीटर आप लोगों को देखने को मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, इस क्वेश्चन को आंसर्स करें भाई सभी लोग, आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर जाना चाहिए। सभी लोग बहुत ही शानदार आंसर्स देते हुए, वेरी गुड। नेक्स्ट क्वेश्चन, आप लोगों से क्वेश्चन बोला गया है फ्लेक्सिबल पेमेंट हम लोग यहाँ पे यूज कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं, फ्लेक्सिबल पेमेंट। आपसे क्वेश्चन ने पूछ दिया है कि जो बेस यहाँ पे देखने को मिलता है फ्लेक्सिबल पेमेंट में, इसकी मिनिमम थिकनेस क्या होती है, 10, 15, 20, 25। आंसर्स मार्क करो भाई सभी लोग।
भाई कुंदन प्रकाश जी, पहाड़ी इंजीनियर जी, अजय कुमार जी, नम्रता शर्मा जी, रिट्टू स्टडी पॉइंट जी, गोकुल पांडे जी, सभी लोग भाई बहुत अच्छे आंसर्स के साथ मैक्सिमम स्टूडेंट्स रेगुलर रहते हैं क्लास में, बहुत अच्छी बात है। अब बताओ कि फ्लेक्सिबल पेवमेंट में मिनिमम थिकनेस क्या देखने को मिलती है? सातवें क्वेश्चन का आंसर्स बताओ भाई फटाफट। वेरी गुड, 10 सेंटीमीटर आप लोगों का आंसर जाएगा, ऑप्शन नंबर ए आप लोगों का करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, आंसर्स को मार्क करो। हाईवे का कंस्ट्रक्शन हम लोग बेसिकली कर रहे हैं, रोलिंग स्टार्ट्स फ्रॉम, रोलिंग कहाँ से कहाँ को स्टार्ट करती है? आंसर ए को मार्क करोगे कि साइड से स्टार्ट करते हुए आपके सेंटर को प्रोसीड करती है। बी ऑप्शन को मार्क करोगे सी के साथ या डी के साथ। फटाफट से आंसर्स करें भाई सभी लोग इस क्वेश्चन का। तो मोनी तिवारी जी, बिट्टू जी, रिट्टू स्टडी पॉइंट जी, शिव कुमार जी, आकाश कुमार जी, देवेंद्र जी, सभी लोग बहुत अच्छे आंसर्स के साथ, वेरी गुड। सभी स्टूडेंट्स अपनी प्रेजेंस को जरूर मार्क करें, वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। बताओ भाई, हाईवे को हम लोग कंस्ट्रक्ट कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं? हाईवे को कंस्ट्रक्ट कर रहे हैं। रोलिंग स्टार्ट होती है, रोलिंग कहाँ से स्टार्ट करोगे बताओ और कहाँ को फॉरवर्ड करोगे? क्या आंसर होना चाहिए आठवें क्वेश्चन का? भाई आप लोग रोने की शक्लें क्यों बना रहे हो? देखो खुशी से आपने आंसर्स करना है। देखो अगर हम रोते रहेंगे तो फिर तो हो गया, कुछ तो बहुत खुश है, कुछ काफी दुखी नजर आ रहे हैं मुझे। Rolling starts from, yes, side से आप लोग स्टार्ट करते हैं और सेंटर को प्रोसीड करते हैं। ऑप्शन नंबर ए आप लोगों का करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, आंसर्स को मार्क करो। भाई ऐसा कौन सा इंस्ट्रूमेंट है जो स्पॉट स्पीड को मेजर करता है? कहने का मतलब इंस्टेंटली स्पीड, आप एक पर्टिकुलर टाइम ड्यूरेशन में स्पीड को देख रहे हैं, जैसे हम लोग स्पॉट स्पीड कहते हैं। जनरली इंस्ट्रूमेंट कौन सा यूज होता है? तो बिट्टू जी, पहाड़ी इंजीनियर जी, गोकुल पांडे जी, अर्जुन जी, शिव कुमार जी, वर्षा नेगी जी, ऐश्वर्या जी, सभी लोग बहुत अच्छे आंसर्स के साथ भाई, वेरी गुड। आप लोगों के अकॉर्डिंग इस क्वेश्चन का आंसर क्या जाएगा? जब स्पॉट स्पीड को आप लोग मेजर कर रहे हैं तो हमारे पास यहाँ पर कौन सा ऐसा इंस्ट्रूमेंट होता है? आप लोगों के अकॉर्डिंग इस क्वेश्चन का आंसर क्या होना चाहिए? तो रिया कुमारी जी, आकाश कुमार जी, सभी लोग बहुत अच्छे आंसर्स देते हुए एनोस्कोप, वेरी गुड। एनोस्कोप को हम लोग यूज करते हैं जनरली स्पॉट स्पीड को मेजर करने के लिए। दसवें क्वेश्चन के साथ चलते हैं। भाई अभी तक आप लोगों की जो प्रोग्रेस चल रही है वो बहुत ही अच्छी चल रही है। कहने का मतलब नौ में से नौ क्वेश्चंस मैक्सिमम स्टूडेंट्स ने करेक्ट करे हैं। दसवें क्वेश्चन पे चलते हैं। At what pH will E coli bacteria die in water? आपसे क्वेश्चन ने पूछा है ऐसी कौन सी पीएच की वैल्यू होती है जिसमें ई कोली बैक्टीरिया पानी में मर जाते हैं। क्या आंसर होना चाहिए इस क्वेश्चन का? आप सभी को पता है ई कोली कहाँ पे देखने को मिलते हैं? इस तरीके के बैक्टीरिया सीवेज में देखने को मिलते हैं। बी कोली कहाँ पे देखने को मिलते हैं? वार्म ब्लड एनिमल्स में आप लोगों को बी कोली देखने को मिलते हैं। इस क्वेश्चन का आंसर क्या होना चाहिए?
तो आकाशदीप सिंह जी, अनंत आर्यन जी, वर्षा नेगी जी, मोनी तिवारी जी, बिट्टू जी, भारती जी, पहाड़ी इंजीनियर जी, पंकज जी, सभी लोग शानदार आंसर्स के साथ। भाई सभी स्टूडेंट्स अपनी प्रेजेंस को जरूर मार्क करें, वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। क्या बात है भाई, डिट्टू स्टडी पॉइंट जी, सैमी जी का सबसे पहले आंसर आता हुआ दसवें का डी ऑप्शन। क्या बात है, आंसर जा रहा है ग्रेटर देन 9.5, वेरी गुड। तो ध्यान रखेंगे ई कोली बैक्टीरिया आपके पानी में इनकी डेथ हो जाती है अगर पीएच की वैल्यू ग्रेटर देन 9.5 होती है। समझ पा रहे हैं? तो आंसर डी ऑप्शन के साथ। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। ये भाई बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इसको देखते हैं कौन राइट आंसर्स करके बताते हैं। एक प्रॉपर्टी है, उसकी नेट एनुअल इनकम है rupees nine hundred deducting all outgoing. Work out the capitalise value of the property. आपको प्रॉपर्टी की कैपिटलाइज वैल्यू को यहाँ पे फाइंड आउट करना है और आप लोगों को रेट ऑफ इंटरेस्ट दिया है सिक्स परसेंट पर एनम। एनम में पूरे साल भर का आपको इंटरेस्ट रेट दे रखा है छह परसेंट। बताओ भाई कैपिटलाइज वैल्यू क्या आनी चाहिए यहाँ से? तो मोहित वाजपेयी जी, श्यामदास जी, अंकिता नेगी जी, गोकुल पांडे जी, अजय कुमार जी, बिट्टू जी, नम्रता जी, अर्जुन जी, सभी लोग बहुत अच्छे आंसर्स के साथ। भाई क्लास में जितने भी स्टूडेंट्स प्रेजेंट हैं एक बार वीडियो को सभी लोग लाइक कर दें और इस क्वेश्चन का आंसर्स करें। क्या बात है भाई, ऑप्शन नंबर डी मार्क करते हुए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एक कैपिटलाइज वैल्यू आप लोगों का बहुत सारे एग्जाम्स में पूछा गया है। तो आप सभी लोगों को पता है क्या होता है, अमाउंट इंटू ईयर परचेज होता है। अमाउंट कितना है 900 मल्टीप्लाई बाय ईयर परचेज के साथ जाएं तो 100 divided by percentage of rate of interest, इसका मतलब 100 अपॉन छः मल्टीप्लाई बाय 900। यहाँ से इसको आप लोग सॉल्व करोगे तो ये आप लोगों का अप्रोक्सीमेटली 15,000 आंसर जाएगा। इसका मतलब ऑप्शन नंबर डी आप लोगों का करेक्ट आंसर। तो ध्यान रखेंगे capitalise value is equal to amount into year purchase. करेंगे सॉल्व तो आंसर डी ऑप्शन के साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। इस क्वेश्चन को आंसर्स करें भाई सभी लोग बेहतरीन आंसर्स के साथ। अंकिता नेगी जी, रिया कुमारी जी, अजय कुमार जी, पहाड़ी इंजीनियर जी, सभी लोग शानदार आंसर्स के साथ, बहुत अच्छे, वेरी गुड। इस क्वेश्चन को आंसर्स करो। The capacity of doing work for an artisan और skilled labour in the form of quantity of work per day is known as. एक स्किल्ड लेबर के द्वारा एक दिन में एक व्यक्ति के द्वारा कितना काम किया जा रहा है या जो काम करने की कैपेसिटी है, इसको हम लोग क्या बोलते हैं? ओवरटर्न, आउटटर्न, इनटर्न या आउटकम के साथ आप लोग आंसर्स को मार्क करोगे। क्वेश्चन ने बोला है कि स्किल्ड लेबर की काम करने की कैपेसिटी एक दिन में कितनी, एक दिन में एक व्यक्ति के द्वारा कितना काम किया जाता है, ये क्या कहलाता है? आंसर्स मार्क करें सभी लोग।
वेरी गुड भाई, रिया कुमारी जी, शिवांदु जी, शिव कुमार जी, मोनी तिवारी जी, अंकिता नेगी जी, सभी लोग बहुत अच्छे आंसर्स के साथ। वेरी गुड भाई, आउटटर्न भी कहते हैं और टास्क वर्क भी कहते हैं, बहुत अच्छे। तो आंसर्स आप लोगों का क्या जाएगा? ऑप्शन नंबर बी के साथ आउटटर्न कहेंगे इसे, option number B correct answers. तो क्या बात है भाई, आज तो सभी लोग बहुत अच्छे आंसर्स कर रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं भाई, आंसर्स करो। जब हम डिटेल एस्टिमेट की बात करते हैं, आप सभी को पता है सबसे रिलायबल एस्टिमेट आपको रिलायबल एस्टिमेट डिटेल एस्टिमेट ही देखने को मिलता है। वॉल्यूम को हम लोग यहाँ से मेजर करते हैं तो volumes are worked out to the nearest. तो वॉल्यूम्स आप लोगों को नियरेस्ट कहाँ तक देखने को मिलता है, कौन सा ऑप्शन आप लोगों के लिए करेक्ट होगा? आंसर्स मार्क करो इस क्वेश्चन का। तो सैमी जी, अंकिता नेगी जी, नम्रता जी, गोकुल पांडे जी, सभी लोग बहुत अच्छे आंसर्स के साथ। भाई सभी स्टूडेंट्स अपनी प्रेजेंस को जरूर मार्क करें, वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। इस क्वेश्चन को आंसर्स करके बताएं भाई थर्टीन क्वेश्चन का। यस, वॉल्यूम्स को हम लोग यहाँ पे वर्कड आउट करते हैं zero point zero one metre cube. Option number C आप लोगों का करेक्ट आंसर क्या होगा? डिटेल एस्टिमेट में आप लोगों को देखने को मिलता है volumes are worked out to the nearest zero point zero one metre cube. Option number C आप लोगों का करेक्ट आंसर होगा। आगे चलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ, फोर्टीन क्वेश्चन। देखो बोला गया है the value of the property without being dismantled at the end of the useful life period is known as. आप लोगों से बोला गया है आपकी प्रॉपर्टी की वो वैल्यू जिसमें कि आप लोग कोई डिसमेंटल नहीं कर रहे हैं, राइट? तो कोई तोड़ फोड़ आप नहीं कर रहे हैं, विदाउट बीइंग डिसमेंटल आपको देखने को मिल रहा है, इसे आप लोग कौन सी वैल्यू कहोगे? स्क्रैप, सैल्वेज, जंक या बुक वैल्यू? क्या आंसर्स होना चाहिए फोर्टीन क्वेश्चन का? सभी लोग भाई आंसर्स करें। देखो भाई क्लास में जितने भी स्टूडेंट्स प्रेजेंट हैं एक बार वीडियो को सभी लोग लाइक ज़रूर कर दें। आप लोगों ने अपनी प्रेजेंस को ज़रूर मार्क करना है। मैंने आप लोगों को हमेशा से बोला है कि वीडियो को लाइक करने से ऐसा कुछ बेनिफिट नहीं है, बस वीडियो में लाइक देखकर लगता है कि इतने नंबर ऑफ स्टूडेंट्स ने क्लास को फॉलो किया है। कहीं आप लोग सोच रहे हो कि मैम का कुछ बेनिफिट है, तो बेनिफिट मेरा कुछ भी नहीं है। इस क्वेश्चन को आंसर करके बताओ। वेरी गुड, आंसर क्या जाएगा आप लोगों का? सैल्वेज वैल्यू। और अगर तोड़ फोड़ के बाद उस वैल्यू, उस प्रॉपर्टी की वैल्यू आप लोगों से बोली जाए तो वो स्क्रैप वैल्यू कही जाती है, कबाड़ वैल्यू जिसे आप लोग बेसिकली कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, आंसर्स को मार्क करो। The main function of construction management is. अगर हम कंस्ट्रक्शन मैनेजमेंट का मेन फंक्शन कहते हैं तो हम लोगों को मेन फंक्शन क्या देखने को मिलता है जब हम कंस्ट्रक्शन मैनेजमेंट की बात करते हैं? तो यहाँ पर कौन सा ऑप्शन आप लोगों के अकॉर्डिंग करेक्ट आंसर्स होगा?
तो अमित सिंह तोमर जी, बिट्टू जी, शिव कुमार जी, रिया कुमारी जी, सभी लोग बहुत अच्छे आंसर्स के साथ भाई। सभी स्टूडेंट्स अपनी प्रेजेंस को जरूर मार्क करें, वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। आप लोगों के अकॉर्डिंग इस क्वेश्चन का आंसर क्या जाएगा पंद्रहवें क्वेश्चन का। बहुत अच्छे, ऑल ऑफ द अबव आप लोगों का राइट आंसर होगा option number D correct answer. जब हम लोग कंस्ट्रक्शन मैनेजमेंट की बात करते हैं तो हम लोग प्लानिंग करते हैं, उसको ऑर्गेनाइज करते हैं, उसको डायरेक्ट करते हैं, तो answers all of the above के साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, इस क्वेश्चन को आंसर्स मार्क करो। A bar chart is also known as, आप लोग सीपीएम पढ़ते हैं, सीपीएम में पढ़ते हैं बार चार्ट, ठीक है, जिसमें आप लोगों को पता लगता है अपनी प्रोग्रेस ऑफ वर्क, वर्क की किस तरीके से प्रोग्रेस हो रही है टाइम के साथ, ये हम लोगों को पता लगता है बार चार्ट से। तो इसे हम लोग क्या कहते हैं, flow chart, time chart, travel chart या गैंट चार्ट। आंसर्स मार्क करोगे 16 क्वेश्चन का। सभी लोग आंसर्स करें भाई। शिव कुमार जी, ओम शक्ति जी, गोकुल पांडे जी, गिरिराज प्रसाद जी, नम्रता जी, अजय कुमार जी, पहाड़ी इंजीनियर जी, भाई सभी लोग एक्सीलेंट आंसर्स देते हुए और मैक्सिमम स्टूडेंट्स क्लास में रेगुलर रहते हैं, ये सबसे बड़ी बात है। अब इस क्वेश्चन को आंसर्स करो कि bar chart is also known as, बहुत बढ़िया, बार चार्ट को क्या बोलते हैं, गैंट चार्ट बोलते हैं। आंसर्स ऑप्शन नंबर डी के साथ। इस क्वेश्चन को आंसर्स करो भाई, क्या आंसर्स होना चाहिए इस क्वेश्चन का। आपसे क्वेश्चन ने बोला है which one of the following is a self propelled machine. Self propelled machine है, use mainly to exert a powerful tractive force for pulling other machine. कितना शानदार क्वेश्चन है, देखो इतना पावरफुल ट्रैक्टिव फोर्स ये लगाता है कि किसी दूसरी मशीन को भी आराम से खींच सकता है। तो बताओ ये सेल्फ प्रोपेल्ड मशीन कौन सी है? क्या ये बुलडोजर है, क्रेन है, डंपर है, ट्रैक्टर है? आप लोगों के अकॉर्डिंग 17 क्वेश्चन का आंसर क्या होना चाहिए? सभी लोग आंसर करें भाई, गलती नहीं करनी है आप लोगों ने इस क्वेश्चन। क्रेन, भाई क्रेन पे इतनी ताकत है, इतना ट्रैक्टिव फोर्स, वो आपका पावरफुल ट्रैक्टिव फोर्स देखने को मिलता है कि दूसरी मशीन को भी खींच देगा अपने साथ। भाई 17 क्वेश्चन को आंसर्स मार्क करें, मुझे उम्मीद है आप लोग जरूर करेक्ट करेंगे। भाई मोहित जी का यहाँ पे डी आंसर आ रहा है, नवी राणा जी का डी आंसर, बाकी तो भाई क्रेन से ही खींचेंगे। अरे भाई क्रेन से ज्यादा पावरफुल ट्रैक्टर है। आंसर क्या जाएगा ऑप्शन नंबर डी के साथ। भाई कुछ लोग हैं जिन्होंने ट्रैक्टर चलाया है, चलाया नहीं भी है तो नॉलेज पूरी है, तो देखो सही आंसर्स भी आ रहे हैं, तो ध्यान रखेंगे। सेल्फ प्रोपेल्ड मशीन देखने को मिल रही है जिसमें पावरफुल ट्रैक्टिव फोर्स देखने को मिलता है जो कि किसी भी अदर मशीन को क्या कर सकता है, खींच सकता है, पुल कर सकता है, ट्रैक्टर। तो ध्यान रखेंगे आप लोग कि ट्रैक्टर आप लोगों को देखने को मिलता है।
और जनरली ट्रैक्टर को कहाँ पे यूज करते हो? एग्रीकल्चरल ऑपरेशंस में यूज करते हो, खेती में जनरली देखते हो आप लोग ट्रैक्टर, ठीक है। आगे चलो, नेक्स्ट क्वेश्चन, आंसर्स मार्क करो भाई, इस क्वेश्चन का आंसर्स क्या होना चाहिए। आंसर्स तो देख लिया होगा आप लोगों ने, चलो कोई बात नहीं, फिर भी ईमानदारी से आंसर्स करना। इस क्वेश्चन को आंसर्स करके बताएं भाई सभी लोग, आंसर्स क्या होना चाहिए आप लोगों के अकॉर्डिंग। सभी लोग आंसर्स मार्क करें 18 क्वेश्चन का। देखो 18 क्वेश्चन बोला है आप लोगों से, which type of roller, Which type of roller is multi-purpose roller that can be used for various purposes and for practically all types of road? All types of roads कह दो, all types of soil कह दो। जनरली हम लोग कौन से रोलर को यहाँ पे प्रेफर करते हैं? जैसे शिफ्ट, शिफ्ट फुट रोलर की बात करते हैं तो जनरली क्ले सॉइल में देखने को मिलता है। न्यूमेटिक रोलर की बात करते हैं तो सिल्टी सैंड और सिल्टी ग्रेवल्स में देखने को मिलता है। और जब यहाँ पे आप लोगों से क्वेश्चन पूछा जाए तो आंसर्स क्या होना चाहिए? यस, स्मूथ व्हील रोलर आप लोगों का आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर ए आप लोगों का करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, इस क्वेश्चन को आंसर करें। देखो कुछ इस तरीके से स्मूथ व्हील रोलर देखने को मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन भाई 19 क्वेश्चन, आंसर्स मार्क करो। Dummy activities are use to, अगर आप लोगों से डमी एक्टिविटीज के बारे में बोला जाता है तो यहाँ से क्या देखने को मिलता है? क्रिटिकल पाथ को डिटरमाइन करते हो, प्रोजेक्ट कंप्लीशन टाइम को डिटरमाइन करते हो, आपके नेटवर्क को मेंटेन करने के लिए डमी एक्टिविटीज होती है, या नन ऑफ द अबव को आंसर्स मार्क करोगे इस क्वेश्चन में। तो अविनाश जी, इंजीनियर सैमी जी, भारती जी, वर्षा नेगी जी, कुंदन प्रकाश जी, सभी लोग शानदार आंसर्स के साथ। भाई क्लास में जितने भी नंबर ऑफ स्टूडेंट्स प्रेजेंट हैं एक बार वीडियो को लाइक जरूर कर दें आप सभी लोग और आंसर्स करके बताओ। बताओ भाई डमी एक्टिविटीज को जनरली हम लोग किससे डिनोट करते हैं? एक डॉटेड लाइन से आप लोग ड्रॉ करते हो। आप लोग कहते हो कि डमी एक्टिविटीज ऐसी एक्टिविटीज होती है जिसमें टाइम एंड रिसोर्सेज की इसको बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। डमी एक्टिविटीज को क्या नहीं है? टाइम एंड रिसोर्सेज की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। तो dummy activities are use to, answers क्या होना चाहिए इस क्वेश्चन का? नन ऑफ द अबव। क्या बात है भाई, बहुत ही शानदार। नन ऑफ द अबव आपके नेटवर्क को मेंटेन करने के लिए रिक्वायर्ड नहीं है ये। आपके पास क्या होते हैं? स्टेप्स होते हैं भाई, आपके पास स्टेप्स होते हैं, उन्हीं स्टेप्स को फॉलो करके आपने नेटवर्क डायग्राम बनाना होता है। आपको सभी को पता है कि आपका इनिशियल में एक सिंगल एक्टिविटी आपको दिखानी होती है, ये नहीं कि बहुत सारी एक्टिविटीज आपके सिंगल नोड पे आ रही है। तो आंसर क्या जाएगा? मेंटेन द रिक्वायर्ड नेटवर्क। भाई यहाँ पे नन ऑफ द अबव ना जाते हुए आंसर जा रहा है मेंटेन द रिक्वायर्ड नेटवर्क। भाई अजय कुमार जी का सी आंसर आ रहा है, शानदार जी का सी आंसर, नवी राणा जी का सी आंसर, वेरी गुड।
सभी लोग बहुत ही शानदार आंसर्स के साथ भी, वेरी गुड वेरी नाइस, क्या बात है, बहुत अच्छे। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। इस क्वेश्चन को आंसर्स करो भाई। एक्टिविटी रिक्वायर्स, एक एक्टिविटी हो रही है जनरली एक क्या इसको जरूरत है, एक एक्टिविटी को किस चीज की जरूरत है, इवेंट्स की जरूरत है, रिसोर्सेज की जरूरत है, टाइम एंड रिसोर्सेज की जरूरत है, या ऑप्शन नंबर डी को मार्क करोगे। देखो आप लोगों को इवेंट्स देखने को मिलता है, ये ए इवेंट्स है, ये आप लोगों का बी इवेंट्स है, ये ए इवेंट्स है, ये बी इवेंट्स है, और ये आपको एक्टिविटी देखने को मिल रही है, राइट। तो इस एक्टिविटी को किस चीज़ की ज़रूरत है ये बताओ। मैंने बोला इस एक्टिविटी को पूरी होने में पाँच दिन का समय लग रहा है, तो कहीं ना कहीं इस एक्टिविटी को क्या है, टाइम की रिक्वायरमेंट है, यस और नो? यस। तो एक्टिविटी रिक्वायर्स आंसर्स, बहुत अच्छे। An activity requires time and resources, answers option number C के साथ, बहुत अच्छे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, आंसर्स को मार्क करो। Which type of conveyor is also known as self-contained conveyor and is used when placing of small volume of concrete is involved? जहाँ पे आप लोगों को स्मॉल वॉल्यूम कंक्रीट का इन्वॉल्व होता है तो जनरली आप लोगों को एक कन्वेयर देखने को मिलता है जिससे कि हम लोग कंक्रीट को अच्छे से प्लेस कर सकें। जब हमने कहा कि कंक्रीट को अच्छे से प्लेस कर सकें तो जनरली कौन से टाइप का कन्वेयर होगा, आप लोगों के अकॉर्डिंग इस क्वेश्चन का आंसर क्या होना चाहिए? भाई गिरिराज प्रसाद जी, शानदार जी, अजय कुमार जी, वर्षा नेगी जी, नवी राणा जी, नम्रता शर्मा जी, सभी लोग बहुत अच्छे आंसर्स के साथ, वेरी गुड वेरी नाइस। इस क्वेश्चन को आंसर्स करके बताएं भाई आंसर्स क्या होना चाहिए आप लोगों के अकॉर्डिंग, सभी लोग आंसर्स करके बताएं। भाई यहाँ पे अजय कुमार जी, पहाड़ी इंजीनियर जी, गोकुल पांडे जी का करेक्ट आंसर आ रहा है। अगर आप लोगों से बोला जाता है कि स्मॉल वॉल्यूम ऑफ कंक्रीट को आप लोग प्लेस कर रहे हैं तो जनरली आप लोगों के पास पेन्स होते हैं, आप पेन्स कह दो या हम लोग इसे कह दें portable conveyor, right answer is portable conveyor, option number C correct answer. अब देखो पोर्टेबल कन्वेयर्स की अगर हम बात करते हैं तो इसे हम लोग लार्ज प्रोजेक्ट्स में भी यूज करते हैं। एक हमारी ये सेल्फ कंटेंट यूनिट होती है जो कि आप लोगों की आराम से हम लोगों का क्या होता है, जो कंक्रीट होता है उसको आराम से मूव आउट कराती है विदाउट मच डिफिकल्टी। इस क्वेश्चन को आंसर करो। आपसे बोला गया है सीमेंटिंग प्रॉपर्टी सीमेंट में जनरली किसकी वजह से देखने को मिलती है। मैम आप स्टॉप हो गई हैं, कहाँ पे हुई हूँ स्टॉप? मुझे तो मैं मूव करती हुई नजर आ रही हूँ।
आंसर्स मार्क करो भाई इस क्वेश्चन का सभी लोग, सभी लोग आंसर्स करें। सभी स्टूडेंट्स अपनी प्रेजेंस को जरूर मार्क करें, वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। बताओ भाई, cementing property in cement is mainly due to, आप लोगों के अकॉर्डिंग आंसर्स क्या जाएगा? मैम आप स्थिर हो चुकी हैं, कोई हलचल नहीं है। क्या बात भाई, कितनी अच्छी शुद्ध हिंदी बोल रहे हैं आप लोग। इस क्वेश्चन को आंसर्स करके बताओ आंसर्स क्या जाएगा। बहुत अच्छे, सीमेंटिंग प्रॉपर्टी सीमेंट में क्या देख, किसकी वजह से देखने को मिलती है? लाइम की वजह से। Option number A correct answer. Next question पे चलते हैं, आंसर्स मार्क करो। Which of the following is the purest form of iron? बताओ आयरन का प्योरेस्ट फॉर्म कौन सा है? कास्ट आयरन है, रोट आयरन है, माइल्ड स्टील है या हाई कार्बन स्टील है? आंसर्स मार्क करें सभी लोग। तो कुंदन प्रकाश जी, पंकज जी, अंकिता नेगी जी, शिव कुमार जी, अजय कुमार जी, सभी लोग शानदार आंसर्स के साथ। वेरी गुड, वेरी नाइस। इस क्वेश्चन को आंसर्स क्या करोगे बताओ। आप लोगों को आयरन की प्योरेस्ट फॉर्म कौन सी देखने को मिलती है जिसमें कोई भी इम्प्योरिटीज नहीं है? प्योरेस्ट फॉर्म का मतलब जिसमें कोई भी इम्प्योरिटीज नहीं है। यस, ये क्या है हमारी रोट आयरन है। Very good, option number B correct answer. Next question. अब भाई क्या कर रहे हो, सीमेंट मोर्टार की कॉम्प्रेसिव एंड टेंसाइल स्ट्रेंथ को फाइंड आउट कर रहे हो। क्या कर रहे हो, सीमेंट मोर्टार की कॉम्प्रेसिव एंड टेंसाइल स्ट्रेंथ को फाइंड आउट कर रहे हो। जब आप लोग कॉम्प्रेसिव एंड टेंसाइल स्ट्रेंथ को फाइंड आउट कर रहे हो तो जनरली आप लोगों के पास क्या रेशियो देखने को मिलता है, सीमेंट और सैंड का क्या प्रपोर्शन देखने को मिलेगा? आप लोगों के अकॉर्डिंग इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? ए ऑप्शन को मार्क करोगे, बी के साथ, सी के साथ या डी के साथ? आप लोगों के अकॉर्डिंग इस क्वेश्चन का आंसर क्या जाएगा बताओ। हम लोग क्या कर रहे हैं, टेंसाइल स्ट्रेंथ को फाइंड आउट कर रहे हैं, कॉम्प्रेसिव स्ट्रेंथ को फाइंड आउट कर रहे हैं। तो आप लोगों के अकॉर्डिंग सीमेंट और सैंड का क्या प्रपोर्शन होता है? इस क्वेश्चन को आंसर्स मार्क करें भाई सभी लोग। सभी स्टूडेंट्स अपनी प्रेजेंस को जरूर मार्क करें, वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। बहुत अच्छे, क्या आंसर्स करोगे आप लोग? वन रेशियो थ्री, इसका मतलब ऑप्शन नंबर बी आप लोगों का करेक्ट आंसर। सीमेंट सैंड का क्या रेशियो देखने को मिलता है? वन रेशियो थ्री, तो right answer option number B के साथ। आगे चलते हैं ट्वेंटी फिफ्थ के साथ। Which position of natural bed of stone relative to direction of pressure ensures maximum strength? आप लोगों से बोला गया है अगर हम स्टोन की बात करते हैं तो डिफरेंट डिफरेंट टाइप के आपको स्टोन्स देखने को मिल रहे हैं, तो इनका जो नेचुरल बेड आपको देखने को मिलता है जनरली आप लोगों को क्या पोजीशन देखने को मिलती है बेड ऑफ स्टोन की? ये आप लोगों का परपेंडिकुलर देखने को मिलता है, पैरेलल देखने को मिलता है। सी ऑप्शन को मार्क करोगे या डी के साथ? भाई नम्रता शर्मा जी, शानदार जी, शिव कुमार जी, गिरिराज जी, मुकेश जायसवाल जी, सोविक जी, सभी लोग भाई बहुत अच्छे आंसर्स के साथ, वेरी गुड। आप लोगों के अकॉर्डिंग इस क्वेश्चन का आंसर्स क्या जाएगा?
क्या आंसर्स करेंगे 25वें क्वेश्चन का? बहुत अच्छे भाई, वेरी गुड। जो आप लोगों की बेड्स होती हैं, आप प्रेशर, आपको डायरेक्शन ऑफ प्रेशर क्या देखने को मिलेगा? परपेंडिकुलर देखने को मिलेगा। आंसर ऑप्शन नंबर ए के साथ। आगे चलें 26 के साथ आंसर्स को मार्क करो, इस क्वेश्चन को आंसर्स करो भाई। Which of the following steps in the manufacturing bricks is carried out in pug mill? Pug mill होता है बेसिकली, तो पग मिल में हम लोग क्या करते हैं? डिगिंग करते हैं, क्लीनिंग करते हैं, वेदरिंग करते हैं या टैम्परिंग करते हैं। आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर जाना चाहिए? सभी लोग आंसर्स करके बताएं भाई आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर जाना चाहिए। सभी स्टूडेंट्स अपनी प्रेजेंस को जरूर मार्क करें, वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर्स होना चाहिए इस क्वेश्चन का? तो रिटू स्टडी पॉइंट जी, रिया कुमारी जी, पंकज जी, मोहित जी, विवेक कुमार जी, मुकेश जी, अभिलाष जी, शिव कुमार जी, गिरिराज जी, इंजीनियर सैमी जी, मोनी तिवारी जी, अजय कुमार जी, सभी लोग बहुत अच्छे आंसर्स के साथ। हम लोग इसे बेसिकली क्या कहते हैं? हम लोग इसे टैम्परिंग कहते हैं। राइट आंसर्स किसके साथ जा रहा है? ऑप्शन नंबर डी के साथ। ध्यान रखेंगे pug mill is use for किस लिए? प्रिपरेशन ऑफ द क्ले, या हम यहाँ पे कहते हैं कि टैम्परिंग के लिए यूज करते हैं। ये देखो बहुत अच्छा क्वेश्चन आप लोगों की स्क्रीन पे आ चुका है। Moderately hydraulic lime is best suited for. Moderately hydraulic lime basically suitable होता है किसके लिए? प्लास्टर वर्क के लिए, वाइट वॉश वर्क के लिए। सी ऑप्शन को मार्क करोगे या डी के साथ। ध्यान रखें फेट लाइम बोल दिया जाए, मैग्नीशियम डोलामाइट लाइम बोल दिया जाए, ये सारे के सारे यूज होते हैं वाइट वॉशिंग के लिए। फेट लाइम बोल दिया जाए या आप लोगों से मैग्नीशियम डोलामाइट लाइम बोल दिया जाए, आप लोगों का यूज होता है वाइट वॉशिंग के लिए। जब हम लोग मॉडरेटली हाइड्रोलिक लाइम बोल दिया जाए, सेमी हाइड्रोलिक लाइम बोल दिया जाए, कैल्सिनेशन ऑफ कंकड़, कंकड़ के इससे बोल दिया जाए, तो आपका आंसर होता है क्या? आपका आंसर होता है for making mortar. Right answer option number C के साथ। भाई ये नन ऑफ द अबव को जो आंसर्स मार्क कर रहे हैं, अरे भाई हर time none of the above answer correct नहीं होता है, बहुत ही रेयर केस में none of the above answer जाता है, जबकि एग्जामिनर को पता होता है कि स्टूडेंट्स क्या हैं, एक लेवल नहीं दो लेवल ऊपर है, तब जाके none of the above answers आप लोगों का करेक्ट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, 28वें क्वेश्चन को आंसर्स करें भाई सभी लोग। भाई रिटू स्टडी पॉइंट जी, नवी राणा जी, शिव कुमार जी, पवन सहगल जी, वर्षा नेगी जी, सभी लोग बहुत अच्छे आंसर्स के साथ भाई, वेरी गुड। सभी स्टूडेंट्स अपनी प्रेजेंस को जरूर मार्क करें, वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। भाई आप लोगों ने वीडियो को लाइक ज़रूर करना है, जिससे पता रहे कि आप लोगों ने क्लास को फॉलो किया है। क्लास को फॉलो करने के लिए, अटेंडेंस मार्क करने के लिए बस एक ही चीज़ है, वीडियो को लाइक करना है। इस क्वेश्चन को आंसर करो भाई।
Which of the following test detect presence of uncombined lime in cement? अगर लाइम आप लोगों का अनकम्बाइंड लाइम, एक्सेस में लाइम आपको देखने को मिल रहा है, मैग्नीशिया देखने को मिल रहा है, तो जनरली हम लोग इसको डिडक्ट करते हैं। कहाँ से डिडक्ट करते हो, क्या आंसर होना चाहिए भाई इस क्वेश्चन का? बहुत अच्छे, कहाँ से करते हैं हम लोग इसे? साउंडनेस से करते हैं। ऑप्शन नंबर डी आप लोगों का करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, हम लोग कहते हैं कि जो भी इन्वायरमेंटल के एक्शंस आप लोगों को देखने को मिल रहे हैं, इसका इफेक्ट देखने को मिल रहा है, आंसर डी के साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, इस क्वेश्चन को आंसर करो। Which of the following range of pigment volume concentration number is recommended for the paint of exterior surfaces of a house? हम लोग क्या कर रहे हैं, हाउस के एक्सटीरियर सरफेसेस में हम लोग पेंट कर रहे हैं। क्या कर रहे हैं, अपने घरों में हम लोग एक्सटीरियर सरफेसेस में पेंट कर रहे हैं। तो जनरली यहाँ पे अगर आप लोगों से क्वेश्चन ने पूछा है पिगमेंट वॉल्यूम कंसंट्रेशन नंबर, तो आप लोगों का कहाँ से कहाँ तक लाई करता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और जनरली यही क्वेश्चन पूछा जाएगा आप लोगों से, इसमें ज़्यादा आप लोगों की वेराइटीज़ भी नहीं है। तो वर्षा नेगी जी, नम्रता शर्मा जी, पहाड़ी इंजीनियर जी, मोहित जी, सोविक जी, सभी लोग बहुत अच्छे आंसर्स के साथ भाई, वेरी गुड। आप लोगों के अकॉर्डिंग इस क्वेश्चन का आंसर्स क्या होना चाहिए बताइए भाई, आंसर्स क्या मार्क करोगे आप लोग? पिगमेंट वॉल्यूम कंसंट्रेशन नंबर की बात हो रही है। आपको पता है पिगमेंट वॉल्यूम कंसंट्रेशन नंबर क्या करता है, जनरली आप लोगों के वॉल्यूम को एक्सटेंड करता है। तो 29 क्वेश्चन का आंसर्स क्या होगा? बहुत अच्छे, क्या बात भाई, भाई जिनका आंसर्स 40 से 50 भाई सच में उनकी तैयारी एक लेवल ऊपर चल रही है, या मैं ये कहूँ कि उनकी तैयारी कहाँ पे चल रही है, मार्स पे चल रही है भाई। बहुत ही शानदार आंसर्स के साथ आप लोग, और मैं देख रही हूँ मैक्सिमम लोग 40 से 50 कर रहे हैं। क्या बात है भाई, आप लोगों को तो डेटा की वैल्यूज भी पूरी अच्छे से याद है। चलिए भाई 30 क्वेश्चन में चलते हैं, इसको बरकरार रखेंगे और आने वाले 11 क्वेश्चंस को भी आप लोग करेक्ट करके बताओगे। Next question, Which of the following categories of sand shows maximum bulking at a certain moisture, certain percentage of moisture content? एक सर्टेन मॉइस्चर कंटेंट में आप लोग क्या कर रहे हो, सैंड में पानी मिक्स करते जा रहे हो, मिक्स करते जा रहे हो, मिक्स करते जा रहे हो। एक पर्टिकुलर ऐसा मॉइस्चर कंटेंट, एक ऐसा वाटर कंटेंट देखने को मिलेगा जिसमें आप लोगों की बल्किंग मैक्सिमम होगी। आप सभी को पता है बल्किंग में क्या देखने को मिलता है, जो सैंड के पार्टिकल्स होते हैं उसके आसपास आप लोगों के मॉइस्चर कंटेंट इस तरीके से आप लोगों को देखने को मिल जाता है, जिससे कि सैंड आप लोगों की क्या हो जाती है, हैवी नेचर की हो जाती है। जनरली दुकानदार भी ऐसी करता है, आप लोगों का सैंड में थोड़ा पानी डाल देगा तो उसका क्या हो जाएगा, वॉल्यूम इंक्रीज कर जाएगा। ठीक है, तो कहीं ना कहीं ठगने की विद्या इसे हम लोग कह सकते हैं। तो चलो हमें ठगने की विद्या तो नहीं पढ़नी है, हमने ये पढ़ना है कि मैक्सिमम बल्किंग किस केस में देखने को मिलेगी। आंसर्स करो इस क्वेश्चन का।
बहुत अच्छे आंसर्स क्या जाएगा आप लोगों का? Fine sand, option number A आप लोगों का करेक्ट आंसर जाएगा। PPSC-JE के लिए बुक लेके आओ। अरे भाई पहले कोर्स को तो आप लोग अच्छे से पढ़ लो। कोर्स में भाई पंजाब के स्टूडेंट्स भाई PPSC-JE के क्रैश कोर्स को ज़रूर शेयर करें, बहुत ही इफेक्टिव कोर्स है। उन सब चीज़ों को पढ़ रहे हैं जो चीज़ें हमने नहीं पढ़ी है। इंजीनियरिंग ड्राइंग को कवर कर लिया है, अब अप्लाइड मैकेनिक्स को कवर कर रहे हैं। भाई आप सभी लोगों को पता है कि एक एक पंजाबी फ्रेंड तो हर किसी का होता है, तो देखो आप लोगों ने एक एक फ्रेंड को तो एटलीस्ट वो क्रैश कोर्स को क्या करना है, शेयर करना है। इस क्वेश्चन को आंसर करो भाई। If for a fluid in a motion, pressure at a point is same in all direction, then the fluid is. अगर आप लोगों से फ्लूइड मोशन में है और एक पॉइंट में जाके अगर हम प्रेशर को नोट करते हैं तो उस पॉइंट में जो प्रेशर है आप लोगों को ऑल डायरेक्शन में क्या देखने को मिल रहा है, सेम देखने को मिल रहा है। प्रेशर की इंटेंसिटी ऑल डायरेक्शन में सेम देखने को मिल रही है। तो ये रियल फ्लूइड है, न्यूटोनियन है, आइडियल फ्लूइड है या नॉन न्यूटोनियन फ्लूइड है। आप लोगों के अकॉर्डिंग इस क्वेश्चन का आंसर क्या जाएगा? तो शिव कुमार जी, पंकज जी, पहाड़ी इंजीनियर जी, अनंत आर्यन जी, सभी लोग बहुत अच्छे आंसर्स के साथ। मेरा कोई नहीं है भाई, पंजाबी फ्रेंड नहीं है तो फिर ssc-JE के कोर्स को आप लोग शेयर कर सकते हो, लेकिन अगर आप करना चाहो तभी तो शेयर करोगे। इस क्वेश्चन को आंसर्स करें भाई सभी लोग। आइडियल फ्लूइड आंसर्स करें, क्या बात है भाई, बहुत शानदार। तो आप लोगों को प्रेशर अगर किसी भी पॉइंट में देखते हैं तो सेम देखने को मिलता है इन ऑल डायरेक्शन, इसको हम लोग आइडियल फ्लूइड कहते हैं। जनरली इनविसिड नेचर का भी देखने को मिलता है, नॉन विस्कस नेचर का। नेक्स्ट क्वेश्चन, इस क्वेश्चन को आंसर करो। एक बॉडी को हम लोग न्यूट्रल इक्विलिब्रियम में कहते हैं। एक बॉडी न्यूट्रल इक्विलिब्रियम में कही जाती है अगर उसका मेटा सेंटर कहाँ पे लाई करता है। आप लोगों के अकॉर्डिंग इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? सभी लोग आंसर्स करके बताएं भाई, आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर जाना चाहिए। सभी स्टूडेंट्स अपनी प्रेजेंस को भी जरूर मार्क करें और इस क्वेश्चन का आंसर्स करके बताएं कि बॉडी आप लोगों के न्यूट्रल इक्विलिब्रियम में होती है अगर मेटा सेंटर कहाँ पे देखने को मिलता है। तो देखो एक और बात अगर हम जानें तो मेटा सेंटर अगर सेंटर ऑफ ग्रेविटी से अबव है, मेटा सेंटर अगर सेंटर ऑफ ग्रेविटी से अबव है तो हम लोगों को ये स्टेबल इक्विलिब्रियम देखने को मिलता है। अगर मेटा सेंटर आप लोगों के सेंटर ऑफ ग्रेविटी से बिलो है तो फिर हम इसे अनस्टेबल इक्विलिब्रियम कहते हैं। और मेटा सेंटर और सेंटर ऑफ ग्रेविटी दोनों अगर कोइंसाइड कर गई तो आप लोगों का आंसर क्या होगा कि ये न्यूट्रल इक्विलिब्रियम होता है, coincide with its centre of gravity. Option number एक करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, इस क्वेश्चन को आंसर करो। The Francis formula for the discharge over C Poletti weir is. अगर आप सी पोलेटी वेयर का डिस्चार्ज फाइंड आउट कर रहे हैं वो भी आप लोग फ्रांसिस फॉर्मूला से, तो आप लोगों के अकॉर्डिंग कौन सा फॉर्मूला यहाँ पे करेक्ट होगा?
पहाड़ी is equal to bending moment, ऐसा है क्या? तो पहाड़ी इंजीनियर ही क्या बेंडिंग मोमेंट है? जानने के लिए देखते रहो आप लोग PPSC-JE की ये वाली क्लास, कभी ना कभी तो पता लगेगा ही। चलो भाई इस क्वेश्चन को आंसर्स करो। फ्रांसिस फॉर्मूला आप लोगों का क्या होता है? अगर हम लोग सी पोलेटी वियर की बात करते हैं, सी पोलेटी weir as a trapezoidal weir ये आप लोगों को देखने को मिलता है। फॉर्मूला होता है भाई इसका, आंसर्स मार्क करें सभी लोग, आंसर्स क्या होना चाहिए? सी आंसर्स करें, एल एच क्यूब की की पावर बाई टू, वाह भाई वाह। थर्टी थ्री का आंसर्स क्या होना चाहिए? एल एच की power five by two answers करोगे, क्या आंसर्स करोगे? Yes, one point eight four L H, L H cube की पावर टू, टू। क्या आंसर्स होगा भाई इस क्वेश्चन को आंसर्स मार्क करें सभी लोग। मुझे उम्मीद है कि आप लोग थर्टी थ्री को जरूर आंसर्स करोगे। भाई सी वाले ज्यादा है तो इसका मतलब आंसर्स आपका ऑप्शन नंबर सी के साथ जाएगा। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। इस क्वेश्चन को आंसर्स करो भाई। टेलीस्कोप को हम लोग टर्न कर रहे हैं, process of turning the telescope about the vertical axis. Vertical axis में इसे टर्न कर रहे हैं, प्लेन कौन सा है? हॉरिजॉन्टल प्लेन है। इसे रिवर्सिंग कहोगे, प्लंगिंग कहोगे, स्विंगिंग कहोगे या ट्रांजिटिंग कहोगे? क्या आंसर होना चाहिए इस क्वेश्चन का? तो मोनी तिवारी जी, इंजीनियर सैमी जी, अनुपाल जी, शिव कुमार जी, कुलदीप जी, नम्रता शर्मा जी, सभी लोग बहुत अच्छे आंसर्स के साथ। भाई क्लास में जितने भी स्टूडेंट्स प्रेजेंट हैं एक बार वीडियो को लाइक ज़रूर करें और इस क्वेश्चन का आंसर्स करके बताएं। तो टेलीस्कोप जो आप लोगों का टर्न कर रहा है, इसकी जो प्रोसेस नजर आ रही है आप लोगों को इन अ वर्टिकल एक्सिस और प्लेन हॉरिजॉन्टल है, इसका मतलब आंसर्स किसके साथ जाएगा? वेरी नाइस, इसको हम लोग क्या बोलते हैं? स्विंगिंग बोलते हैं। राइट आंसर किसके साथ जाएगा? ऑप्शन नंबर सी के साथ आंसर जाएगा। Next question, the rise and fall method provides an arithmetic check on. जब हम लोग राइज एंड फॉल मेथड को यूज करते हैं जनरली हम लोगों को अर्थमेटिक चेक कौन सा देखने को मिलता है? आप सभी को पता है sigma back sight minus sigma fore sight is equals to sigma rise minus sigma क्या देखने को मिलता है? Sigma fall is equals to last R L minus first R L भी कह सकते हो। तो बताओ राइज एंड फॉल मेथड में क्या क्या देखने को मिलता है? सभी लोग बहुत अच्छे आंसर्स के साथ बैक साइड, इंटरमीडिएट साइड और fore side. Option number D आप लोगों का करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, इस क्वेश्चन को आंसर्स करो। भाई बोटिश रूल करेक्शन आप लोगों से बोला गया है, आप सभी को पता है कि बोटिश रूल हमारा जनरली कहाँ पे प्रेफर होता है? जनरली लीनियर मेजरमेंट्स को हम लोग इक्वली प्रिसाइज रखते हैं, लीनियर और एंगुलर मेजरमेंट्स को। और जब सिर्फ एंगुलर को प्रिसाइज वे में रखते हैं, प्रिसीशन में रखते हैं, तो बेसिकली उसके लिए ट्रांजिट रूल आप लोगों के सामने आता है। जब बोटिश रूल आप लोगों के सामने है तो यहाँ पे हम लोगों को करेक्शन क्या देखने को मिलता है अगर हम लोग लैटिट्यूड एंड डिपार्चर्स की बात करते हैं?
भाई गुड इवनिंग भाई सभी लोगों को गुड इवनिंग। क्लास को भाई टाइम से ज्वाइन कर लिया करो, डेली आठ बजे क्लास होती है, ऐसा भी नहीं है कि आपकी आठ बजे क्लास नहीं होती। और इस आठ बजे की क्लास को होते हुए अगर हम देखें तो डेढ़ साल आप लोगों का हो जाता है। तो काफ़ी स्टूडेंट्स तो फर्स्ट क्लास से ही ज्वाइन करे हुए हैं अभी क्लास को आज तक। तो इस क्वेश्चन को आंसर्स करो भाई बॉडी रूल का, ए आंसर्स करें, क्या बात है। देखिए तो पहाड़ी इंजीनियर जी, मोनी तिवारी जी, सभी लोग बहुत अच्छे आंसर्स के साथ, Namrata Sharma ji, Giriraj Prasad ji, Pawan Sehgal ji, very good. Option number A आप लोगों का करेक्ट आंसर होगा। टोटल एरर जितनी आप लोगों को लैटिट्यूड एंड डिपार्चर्स में देखने को मिलेगी, multiply by length of dead side upon perimeter of traverse. Next question, इस क्वेश्चन को आंसर करो भाई, आज गलत नहीं होना चाहिए, कल ही का क्वेश्चन है। जिन क्वेश्चंस में आप लोगों ने कल गलती करी थी आज उसमें आपने आंसर्स मार्क करना है। भाई degree of precision depends on, answers क्या होगा। और क्लास में जितने भी स्टूडेंट्स प्रेजेंट है एक बार वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें, आप लोगों ने अपनी प्रेजेंस को ज़रूर मार्क करना है। वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। आप लोगों के अकॉर्डिंग इस क्वेश्चन का आंसर्स क्या होना चाहिए, भाई सभी लोग आंसर्स करके बताएं। Degree of precision depends on, कल की क्लास में बात हुआ था, बात हुई थी कल की क्लास में, तो गलत नहीं होना चाहिए ये क्वेश्चन। आंसर्स मार्क करें भाई सभी लोग थर्टी सेवन का। भाई कल की क्लास में बात हुई थी, कुलदीप पाल जी का करेक्ट आंसर आ रहा है, शिव कुमार जी का करेक्ट आंसर आ रहा है, पंकज जी का करेक्ट आंसर आ रहा है, गिरिराज जी का करेक्ट आंसर आ रहा है। वेरी गुड भाई, जो डेली रहेंगे वो तो आंसर्स करेंगे ही। इंस्ट्रूमेंट की क्वालिटी पे डिपेंड करती है भाई डिग्री ऑफ प्रिसीशन। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ, आंसर्स मार्क करो। ग्राफिकल मेथड को हम लोग एम्प्लॉय करते हैं, which of the following methods graphical method is employed. Graphical method कहाँ पे देखने को मिलती है बताओ? Back side orientation, compass orientation, two point problem या थ्री पॉइंट प्रॉब्लम को आंसर्स करोगे। तो इंजीनियर सैमी जी, मोनी तिवारी जी, अर्बन फील्ड जी, मोहित जी, कुंदन प्रकाश जी, पहाड़ी इंजीनियर जी, सभी लोग शानदार आंसर्स के साथ, बहुत अच्छे, very good, very nice के बेटा। इस क्वेश्चन का आंसर्स क्या होना चाहिए? जब हम लोगों से यहाँ पे क्वेश्चन ने पूछा है which of the following methods graphical method is employed, तो ग्राफिकल मेथड आप लोगों को किस में देखने को मिलती है, क्वेश्चन आप लोगों से ये बोल रहा है। यस, हम लोगों को क्या देखने को मिलती है, कहाँ पे देखने को मिलती है, थ्री पॉइंट प्रॉब्लम आपको देखने को मिलती है जिसमें ग्राफिकल मेथड होती है। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ, आंसर्स को मार्क करो। Which of the following is not a classification of the resection method? Resection method generally आपकी प्लेन टेबल स्टेशन को लोकेट करने के लिए यूज होती है। क्वेश्चन ने कहा not a classification of the resection method, तो कौन सा यहाँ पे रिसेक्शन मेथड का क्लासिफिकेशन नहीं है? आप लोगों के अकॉर्डिंग इस क्वेश्चन का आंसर क्या होना चाहिए? सभी लोग आंसर्स करके बताएं भाई इस क्वेश्चन का।
तो अजय कुमार जी, गोकुल पांडे जी, शिव कुमार जी, पवन सेगल जी, मोनी तिवारी जी, मोहित जी, सभी लोग बहुत अच्छे आंसर्स के साथ, वेरी गुड। आप लोगों के अकॉर्डिंग इस क्वेश्चन का आंसर्स क्या जाएगा? Not a classification of the resection method. क्या आंसर्स करोगे इस क्वेश्चन पे? देखो ओरिएंटेशन बाय कंपास सबने पढ़ा है, ओरिएंटेशन बाय बैक साइटिंग सबने पढ़ा है, orientation by three point problem सबने पढ़ा है। तो भाई क्या नहीं पढ़ा है आप लोगों ने? आपने ये नहीं पढ़ा है। Orientation by the four sighting आपने नहीं पढ़ा है। Option number D correct answer. Next question पे चलते हैं, इस क्वेश्चन को आंसर करो भाई। Which of the following can be disadvantage to the plane table surveying? Plane table surveying का कौन सा डिसएडवांटेज है? अब देखने वाली बात है कि इस क्वेश्चन को कौन करेक्ट करके बताते हैं। हैवी इंस्ट्रूमेंट इसका आपका इसका डिसएडवांटेज है, या ये वेट क्लाइमेट में कन्वीनियंट रहता है, ये इसका डिसएडवांटेज है, या हम लोगों को आउटपुट में कोई एक्यूरेसी नहीं देखने को मिलती है, ये इसका डिसएडवांटेज है, या not use in magnetic areas, ये इसका डिसएडवांटेज है। भाई आंसर्स करो सोच समझ के चालीसवें क्वेश्चन का। अब एक क्लास में जितने स्टूडेंट्स प्रेजेंट है एक बार वीडियो को जरूर लाइक करें। यस, फोर्टी का आंसर क्या जाएगा? हैवी इंस्ट्रूमेंट इसका क्या है? डिसएडवांटेज है। Option number A correct answer. अब देखो आपने इस इंफॉर्मेशन को ध्यानपूर्वक सुनना है। अब मुझे पता है कि अगर आप लोग पंजाब से बिलोंग नहीं भी करते हो तो एक फ्रेंड पंजाबी तो सभी का ही होता है। देखो आपने एक फ्रेंड को तो एटलीस्ट ये क्रैश कोर्स आप लोगों ने शेयर करना है, जिसमें आप लोगों का देखो PPSC-JUNIOR ENGINEER स्टूडेंट्स के लिए एक क्रैश कोर्स है। जिस तरीके से पीपीएससी ने आपको सिलेबस प्रोवाइड कर रखा है, बिल्कुल उसी सिलेबस के अकॉर्डिंग हम लोग इसमें पढ़ रहे हैं। प्रेजेंट टाइम में आप लोगों की तीन क्लासेस इसमें रन कर रही हैं, जिसमें देखो जितने पीपीएससी ने नए सब्जेक्ट्स आप लोगों के लिए डिफाइन कर रखे हैं, जैसे कि इंजीनियरिंग ड्राइंग, अप्लाइड मैकेनिक्स और आप लोगों का मैनेजमेंट का एक सब्जेक्ट, उसको हम लोग अलग से पढ़ रहे हैं, राइट। और साथ ही साथ बाकी इरिगेशन, हाइड्रोलॉजी, सॉइल जो सब में आता है आप लोगों का, बेसिकली हर एग्जाम में आता है, उसको भी हम लोग कवर कर रहे हैं। तो देखो अगर आप लोगों के पंजाबी फ्रेंड की अगर मैं बात करूँ तो एक एक फ्रेंड तो सभी का ही होगा, और नहीं है तो फिर आप लोगों ने क्या करना है, फिर नहीं है तो फिर क्या कर सकते हो, ठीक है। तो देखो पाँच मई से इसमें क्लास स्टार्ट हो चुकी है। कोर्स कंप्लीशन टाइम रहेगा तीन महीने। तीन महीने में डेली आप लोगों की तीन तीन घंटे की क्लास चल रही है इसमें, और तीन महीने में इसका कोर्स आप लोगों का कंप्लीट हो जाएगा। और इसकी वैलिडिटी लेकिन आप लोगों को देखने को मिलेगी सिक्स मंथ, छः मंथ तक आप लोग आराम से पढ़ सकते हो। सिक्स मंथ के बाद ही एक्सपायर होगा ये आप लोगों का, ठीक है। इसी तरीके से नेक्स्ट देखो PPSC-JE के लिए अगर बात करें तो टोटल दस प्रैक्टिस सेट आप लोगों को यहाँ पे प्रीवियस पेपर पर आधारित हैं। तो अगर आप लोग इंटरेस्टेड हैं तो आप लोग प्रैक्टिस सेट के साथ जा सकते हैं। नेक्स्ट देखो ये तो भाई बहुत ही शानदार कोर्स है आप लोगों के लिए। कहें यूनिवर्सल कोर्स, अगर किसी भी जेई एग्जाम को अगर आप लोग टारगेट कर रहे हो तो इससे बेहतरीन कोर्स आपको नहीं देखने को मिल सकता है। देखो CIVIL ENGINEERING का कोर्स है, आपको इसमें टेक्निकल पूरी तरीके से कंप्लीटेड है, नॉन टेक पूरी तरीके से कंप्लीटेड है। और देखो ओनली 850 में, ओनली 850 में पूरा कोर्स अवेलेबल है। डेली दो लाइव रिवीजन सेशन आप लोगों को बेसिकली इसमें देखने को मिलते हैं। पहले तो लेक्चर सारे कंप्लीट हैं, उसके बाद डेली लाइव रिवीजन सेशन भी आप लोगों का होता है। एक दो बजे होता है, एक तीन बजे होता है। दो बजे वाले सेशन में सोम को रिवाइज कर रहे हो आप लोग सर के साथ, और तीन बजे वाले सेशन में हम लोग इरिगेशन एंड हाइड्रोलॉजी को रिवाइज कर रहे हैं। अगर इससे संबंधित कोई भी क्वेरीज होती है तो हेल्पलाइन नंबर आप लोगों की स्क्रीन पे दिए गए हैं, आप लोग हेल्पलाइन नंबर पे ज़रूर कांटेक्ट करें। साथ ही साथ EAD online classes app को एक बार ज़रूर डाउनलोड करें। आप लोग डेमो लेक्चर्स को ज़रूर देखें, राइट। एक बार डेमो लेक्चर्स को आप लोग ज़रूर देखें। एक मंथ बाद लेंगे, डेट आ जाए बस यूपी ट्रिपल ssc-je का। वाह भाई वाह, अरे भाई पढ़ना तो अभी से स्टार्ट करो, अब जब डेट आएगी तब पढ़ना स्टार्ट करोगे, ये भी बहुत अच्छी बात है। तो भाई लेट नहीं करना है किसी भी चीज़ के लिए। गर्दा उड़ा दिया, वाह भाई वाह। गुड नाइट मैम। अरे मैम मेरा नेट ही नहीं चल रहा बीच बीच में। राजस्थान से बिलोंग करते हैं मैम। चलो भाई, भाई बुक कब आएगी PPSC-JE के लिए? पहले कोर्स तो आप लोग पढ़ लो। क्रैश कोर्स देखो इतना अच्छा आप लोगों के लिए क्रैश कोर्स डिजाइन कर रखा है कि आप लोगों को बुक की रिक्वायरमेंट ही नहीं है। सारे नए सब्जेक्ट्स को हम लोग यहाँ पे कवर करते हैं। कोई नहीं है पंजाबी फ्रेंड। चलो भाई अब नहीं है तो कुछ नहीं कर सकते। चले भाई, तो मुझे उम्मीद है कि आप सभी लोग इन कोर्सेज को ज़रूर शेयर करेंगे, ठीक है। तो कल मॉर्निंग की क्लास में मिलते हैं, सुबह मॉर्निंग में सात बजे। चलिए भाई, thank you so much and all the very best. सभी लोगों को गुड नाइट। तो कल मॉर्निंग में मिलते हैं सुबह सात बजे। सभी स्टूडेंट जल्दी उठ जाएं, जल्दी भी क्या है, सुबह सात बजे तो उठना ही चाहिए। चलिए भाई, thank you so much and all the very best. Thank you.